तो TARGETWITHPSPARIHAR channel में आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे UPSSSC की। जैसा कि यहाँ पर लिखा है, जो कहा वही हुआ और वही होगा, चाहे कोई भी उत्तर प्रदेश का आयोग हो। शिक्षा सेवा चयन आयोग के बारे में सबसे पहले मेरे चैनल के द्वारा आपको बताया गया था कि चेयरमैन की नियुक्ति किस दिन होगी और नियुक्ति के पहले ही मैंने बता दिया था कि परीक्षा नियंत्रक कौन बनेंगे देवेंद्र प्रताप जी के बारे में। और इसके पहले जो कार्यवाहक अध्यक्ष थे एम पी अग्रवाल जी, उनके बारे में भी सबसे पहले मेरे चैनल के द्वारा बताया गया था। पीसीएस एग्जाम की बात हो, RO ARO EXAM की बात हो, चाहे वो UPSSSC के बारे में बात हो। चलिए हम बात कर रहे थे अभी UPSSSC की, तो पहले UPSSSC की बात करेंगे, उसके बाद में हम बात करेंगे RO ARO की और लखनऊ में भी जो प्रदर्शन शुरू हो गया है उसकी बात करेंगे। और जो लोग मेरा नियमित चैनल देखते हैं उनको पता होगा कि मैंने 9 नवंबर को एक वीडियो बनाया था। पहले आप लोग ये वीडियो देखिए यूपी ट्रिपल एस सी को लेकर।
आप लोगों को। और जब छात्रों ने धरना प्रदर्शन किया था तब सचिव जी के अनुसार भी ये जानकारी दी गई थी कि अब जो विद्यार्थियों की जो नोटिस है टाइपिंग की, बारह सौ बासठ की टाइपिंग की जो नोटिस है वो आप लोगों को बहुत जल्द देखने को मिल सकती है। और जो टाइपिंग है वो इसी महीने के लास्ट में शुरू हो सकती है, नवंबर के फर्स्ट वीक में। और टाइपिंग की जो नोटिस है वो आने वाले एक या दो दिन में, यानी सोमवार या मंगलवार ज्यादा से ज्यादा, उसके पहले या तो उसके पहले भी नोटिस जारी हो सकती है। बीच में संडे पड़ रहा है। नहीं, जो परीक्षाएं हैं आप लोग विज्ञापन जारी होने थे वो विज्ञापन आप लोगों को अब दिसंबर के महीने में देखने को मिलेंगे, चाहे वो स्टेनो हो चाहे वो जूनियर असिस्टेंट हो।
वहीं पर जब धरना प्रदर्शन हुआ था तो अमेंद्र जी ने एक वीडियो बनाया था 25 अक्टूबर को, जब ये सचिव जी से मिले थे तब भर्तियों के बारे में इन्होंने जानकारी दी थी और UPSSSC junior assistant सारी की सारी सूचना इनकी सही निकली, जबकि विद्यार्थी गलत कमेंट कर रहे थे।
के मुद्दे को लेकर।
तो ये देख सकते हैं आप लोग, जो बात मैंने बताई थी कि सोम या सोमवार या मंगलवार को जो, अ, आपकी नोटिस है वो जारी हो जाएगी। तो आज, आज मंगलवार है और आज आपकी जो टाइपिंग की जो नोटिस है वो जारी हो गई है। यहाँ पर ये देख सकते हैं लिखा हुआ है कि आपकी जो टाइपिंग है वो 19 दिसंबर से किया जाना प्रस्तावित है। अब आप लोग अपना स्पीड बनाइए, कम से कम 10 की एक्स्ट्रा स्पीड रखिए। एक और नोटिस आज जारी हुई है परीक्षा के बारे में, जैसा कि बताया गया था जब आमेंद्र जी और जब धरना प्रदर्शन हुआ था तब जब छात्रों ने बात की थी तभी मैंने वीडियो बनाया था और उसके बाद में भी मैंने वीडियो बनाया था और आप लोगों को जानकारी दी थी कि दिसंबर लास्ट, सचिव ने कहा था कि नवंबर के महीने से हम नोटिस जारी करेंगे, दिसंबर से हम परीक्षा करना शुरू कर देंगे। बिल्कुल बातें उसी तरीके से चल रही हैं। तो यहाँ पर ये 5 जनवरी को ये परीक्षा हो रही है और ये देखिए लिखा है लेखा परीक्षक सहायक लेखाकार, और ये जो परीक्षा है, और ये भी कहा गया था कि जो छोटी परीक्षाएं होंगी वो पहले होंगी। तो ये इस परीक्षा का जो आयोजन वो 5 जनवरी को हो रही है। एक और छोटी परीक्षा है उसके बारे में भी जानकारी दी गई है। देखिए एक ही दिन में दो दो परीक्षाएं, दंत स्वास्थ्य विज्ञानी मुख्य परीक्षा 5 जनवरी को ये होने जा रही है। एक्सरे टेक्नीशियन की जो परीक्षा है ये स्पेशल भर्ती है 15 दिसंबर से। मैंने एक एजेंसी को लेकर के भी वीडियो बनाया था कि एजेंसी जो है वो फाइनल हो गई है। जब धरना प्रदर्शन नहीं हुआ था उसके पहले मैंने वीडियो बनाया था और मैंने वो दिखाया था कौन कौन सी जो एजेंसीज हैं वो फाइनल हुई हैं। दो एजेंसी के बारे में मैंने आपको जानकारी दी थी। और ये आपकी जो परीक्षा है वो 15 दिसंबर से शुरू हो गई है, 5 जनवरी को भी परीक्षा है। और उस वीडियो में मैंने ये कहा था कि जो जूनियर असिस्टेंट के विद्यार्थी बहुत ज़्यादा कमेंट कर रहे हैं 5500 वाले, तो उनको थोड़ा सा इंतजार करना पड़ेगा, लेकिन अब परीक्षा का दौर शुरू हो गया है तो परीक्षा आपकी लगातार होंगी और उसके बारे में भी मैं आपको बिल्कुल एग्जैक्ट जानकारी दे दूंगा। मैंने आपको जो जानकारी दी थी वो स्टेनो के, वो माफ़ कीजिएगा, जूनियर असिस्टेंट के बारे में मैंने आपको जानकारी दी थी और छोटी भर्तियों के बारे में मैंने आपको जानकारी दी थी।
फिलहाल सूचना 100 परसेंट एक बार फिर से सही निकली है। आप लोग वीडियो को लाइक कर दिया करें, आप लोग लाइक नहीं करते हैं, जबकि इस चैनल के द्वारा आप लोगों को सभी भर्ती बोर्ड, उत्तर प्रदेश के जितने भी भर्ती बोर्ड हैं, सभी की ऑथेंटिक जानकारियां प्रदान की जाती हैं। चलिए हम बात कर लेते हैं अब R O A R O धरना प्रदर्शन की। तो ये जो तस्वीरें आप देख रहे हैं ये लखनऊ की हैं, लखनऊ की हैं। लखनऊ में धरना प्रदर्शन शुरू हो गया है। ये देखिए आप लोग, उपाम से लेकर के ध्येय आईएएस तक, उपाम से लेकर के ध्येय आईएएस तक ये जो धरना प्रदर्शन है वो विद्यार्थियों का इस समय चल रहा है। ये मोमबत्ती कैंडल लगा करके विद्यार्थी अब लखनऊ में, अब अलग अलग जिलों में भी धरना प्रदर्शन शुरू हो रहा है। विद्यार्थियों को जो धरना प्रदर्शन है वो बढ़ता जा रहा है। R O A R O को लेकर के प्रयागराज तो वैसे भी लोग कह रहे थे कि नहीं, कुछ लोग इसको बरगला रहे हैं, नहीं, बिल्कुल ऐसी बात नहीं है। सभी छात्र जो है ये छात्रों का आंदोलन है, इसमें कोई नेता नहीं है, कोई लीडर नहीं है, कोई कोचिंग संस्थान का हाथ नहीं है, किसी का भी हाथ नहीं है। विद्यार्थी खुद जानते हैं, सब ये जो विद्यार्थी वो पढ़े लिखे हैं, पीसीएस की तैयारी करने वाले छात्र हैं, इनको कोई बरगला नहीं सकता। ये विद्यार्थी सब समझते हैं नॉर्मलाइजेशन क्या है, इसके क्या नुकसान है। और फिलहाल जो ये धरना प्रदर्शन है वो इन विद्यार्थियों का लखनऊ में भी चल रहा है और प्रयागराज में भी चल रहा है। प्रयागराज में रात में भी इन विद्यार्थियों का धरना प्रदर्शन जारी है। ये देखिए आप लोग, ये धरना प्रदर्शन इस समय चल रहा है। ध्येय आइए, ये लखनऊ की तस्वीरें आप लोग देख सकते हैं। लखनऊ में लगातार धरना प्रदर्शन जारी है विद्यार्थियों
हम तुम्हारे साथ हैं। आवाज दो। प्रयागराज तुम डटे रहो, प्रयागराज तुम डटे रहो, प्रयागराज तुम डटे रहो।
दूं आप लोगों को कि आज शाम को जो है फिर से कमिश्नर आए, छात्रों से बातचीत किया कि आप लोगों लोग जो है वो राजनीतिक ना होइए, पॉलिटिकल ना होइए, और बहुत सारी बातें करी, लेकिन कोई भी सार्थक जो चीज़ है वो निकल करके नहीं आई। विद्यार्थी तरह तरह से आज जो है अपना आंदोलन करते रहे। ये पीट पीट कर देख सकते हैं आप लोग, जोर जोर से ये विद्यार्थी। जानकारी मिली है कि जो उत्तर प्रदेश शासन है वो इस पर गंभीर है। जैसे यहाँ पर देख सकते हैं बहुत सारे न्यूज़ चैनल के हवाले से भी जानकारी दी जा रही है कि छात्रों को भरोसे में नहीं लेने से सीएम योगी नाराज हैं। मायावती का भी यहाँ पर ट्वीट आया है। बहुत सारे भाजपा के नेता हैं वो भी चिंतित हैं चूंकि चुनाव है। उत्तर प्रदेश संघ लोक सेवा आयोग द्वारा पीसीएस तथा RO ARO की भी प्रारंभिक परीक्षा 2024 एक समय में कराने में विफलता को लेकर के आक्रोशित छात्रों पर पुलिस कार्रवाई से उत्पन्न स्थिति की खबर का व्यापक चर्चा में रहना स्वाभाविक है। क्या यूपी के पास एक समय में परीक्षा कराने की बुनियादी सुविधाओं का इतना अभाव है कि पीसीएस आदि जैसी विशिष्ट परीक्षा दो दिन में करानी पड़ रही है? पेपर लीक पर रोक हुआ परीक्षाओं की विश्वसनीयता अहम मुद्दा है, जिसके लिए एक बार में ही परीक्षा व्यवस्था जरूरी।
आयोग को समाधान निकालने को कहा गया है, ये भी जानकारी मिल रही है। देखिए यहाँ पर फिर से लिखा हुआ है, जी न्यूज़ के हवाले से जानकारी दी जा रही है। इलाहाबाद हाईकोर्ट के वकील का बड़ा बयान, यूपी लोक सेवा आयोग का ये फैसला सुप्रीम कोर्ट के फैसले की अवमानना है। भारत समाचार के हवाले से जानकारी दी गई है आज ट्विटर पर कि पीसीएस और आरओ एआरओ परीक्षा पर संकट के बादल, पीसीएस 24 की प्री आरओ एआरओ की परीक्षा तारीख टल सकती है। आंदोलन को देखते हुए प्रस्तावित तारीख टाली जा सकती है। अभ्यर्थियों के आंदोलन पर आयोग दफ्तर के भीतर मंथन जारी है। पीसीएस 2024 की प्री परीक्षा दो दिन कराने का अभ्यर्थी कर रहे हैं विरोध। आरओ एआरओ परीक्षा दो दिन कराने की भी अभ्यर्थी कर रहे हैं विरोध। अभ्यर्थियों की मांग को लेकर के आयोग देर शाम तक ले सकता है फैसला। सात और आठ दिसंबर को प्रस्तावित है पीसीएस की परीक्षा। दो दिवसीय परीक्षा और नॉर्मलाइजेशन का जो छात्र हैं वो विरोध कर रहे हैं। तो कल जो है चार बार अधिकारियों से वार्ता हुई थी, आज दो बार अधिकारियों से वार्ता हुई है और दोनों बार वार्ता का कोई नतीजा नहीं निकला है। और आयोग और शासन चाहते हैं किसी तरीके से धरना समाप्त हो जाए, टाल मटोल वाली बात हो रही है। और वहीं पर जो छात्र हैं उनकी बस केवल एक ही मांग है, कोई वार्ता नहीं, कोई बैठक नहीं, बस परीक्षा पूर्ववत जिस तरीके से परीक्षा होनी चाहिए उस तरीके से परीक्षा होनी चाहिए। विद्यार्थी केवल एक मांग कर रहे हैं।
कर रहा हूँ आप हमारी मांगे सुनिए हम यहाँ कल से भूखे प्यासे ठहरे हुए हम धूप में तप रहे हैं फिर भी हम अपने संवैधानिक।
पूरी सुविधाओं से परीक्षा आयोजित की जा सकती है। आप वन नेशन वन इलेक्शन की बात कर रहे हैं।
कैसे टीचर रखे हैं जो नकल करवा दे रहे हैं? कैसे टीचर आपने रखे हैं?
आप बोर्ड की परीक्षाएं पचास पचास लाख बच्चों की करा दे रहे हैं, सब चीजों के लिए आपको सेंटर मिल जा रहा है।
तो या चीटिंग चल रही है।
सबसे पहले तो परीक्षा
बोर्ड एग्जाम में
वही एक बात है
एजेंसी से हुआ था,
चीटिंग चल रही है।
वही एक बात है कि अगर उंगली में चोट लग जाएगी तो पूरा हाथ नहीं काटते हैं, उंगली का इलाज करते हैं वही वाली।
किसने बताया कि इस एजेंसी में पेपर छपा है?
और इनको चाहिए कि हम उखाड़ फेंके, हम नई व्यवस्था बदलेंगे, ऐसे थोड़े होता है।
हाँ।
मतलब हम लोग इतना मेंटल।